Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं बात करने वाला हूँ gold leaf के बारे में। ये वीडियो मुझे अर्जेंट बनानी पड़ी, किसी ने मुझे रिक्वेस्ट करी थी काफ़ी कि किस तरीके से gold leaf का यूज़ किया जाता है, किस तरीके से हम इसको पेस्ट करते हैं और कौन सा इसमें ग्लू यूज़ किया जाता है और किस किस सरफेस में हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इस बारे में आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि हम gold leaf कौन सी, हमें gold leaf का यूज़ करना चाहिए और कौन सा ग्लू हमें यूज़ करना चाहिए। तो देखिए, मैंने इस तरीके की gold leaf मैंने ऑनलाइन मंगाई थी। तो देखिए कुछ इस तरीके की ये प्लास्टिक के बॉक्स में आई है। ये एट बाई एट का साइज़ है, एट इंटू एट का साइज़ है इसका, और हंड्रेड पीसीस का इसका ये बॉक्स है जो मुझे अमेज़ोन से मिली थी। तो कुछ इस तरीके से देखिए, साथ में हमें ये बॉक्स भी मिलता है, कुछ इस तरीके से आ जाता है। ऊपर तो एक तो ये इनका लेबल आ जाता है जिनकी gold leaf होती है, और कुछ इस तरीके का उन्होंने कार्ड दे रखा है। साथ में हमें मिल जाती है gold leaf. इसको बहुत ही केयरफुली आपको यूज़ करना होता है। ये देखिए कुछ इस तरीके से gold leaf आती हैं। ये हंड्रेड पीसेस हैं इसके, और इसको यूज़ किस तरीके से करते हैं वो मैं आपको अभी दिखाने वाला हूँ। अब हमें इसको किस तरीके से पेस्ट करना होता है, उसका ग्लू भी अलग से आता है। तो उसके लिए ग्लू आता है, देखिए Mont Marte का leafing साइज़, ये वाटर बेस्ड होता है। तो इसमें हम येलो यूज़ करते हैं, नॉन टॉक्सिक। सिक्सटी एम एल की ये बॉटल आ जाती है। ये भी आप अमेज़ोन से बाय कर सकते हैं। मैं इन दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां जाके इसको बाय कर सकते हैं। तो ये दोनों ही आइटम आपको अंडर फाइव हंड्रेड में मिल जाएंगे, तो आप अमेज़ोन से वहाँ से बाय कर सकते हैं। तो अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस तरीके से इसको यूज़ किया जाता है। मैंने देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पे एक एम लेटर लिखा हुआ है। ये एक वाटर कलर पेपर है। आप किसी भी सरफेस में आप इसको यूज़ कर सकते हैं, चाहे कोई पेपर हो या कैनवास हो या फिर कोई वुड हो या फिर कोई भी अगर आपकी कोई अलमीरा हो वहाँ पे आप इसको यूज़ कर सकते हैं। कोई आपकी चेयर हो वहाँ पे भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन यूज़ करने का तरीका मैं आज आपको बता देता हूँ। काफ़ी लोग इसमें कंफ्यूज रहते हैं कि किस तरीके से यूज़ होता है, और इस चीज़ में उनको परेशानी भी आती है कि किस तरीके से यूज़ किया जाता है, क्योंकि सारी वीडियोस जितनी भी हैं वो अलग-अलग तरीके की लोगों को यूट्यूब में मिलती हैं। तो स्पेशली मैं आज एक हिंदी में आपको इस बारे में बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आपको यूज़ करना है, ताकि आप अच्छे से इस चीज़ को समझ जाएँ कि किस तरीके से हमें यूज़ करना चाहिए। और ग्लू हमें हमेशा leafing का ही आपको यूज़ करना है, Mont Marte का हो या कोई भी हो, लेकिन वो ग्लू जो हो leafing का ही हो। अदर ग्लू कोई भी आप यूज़ नहीं करना है, ना फेविकॉल यूज़ करना है या फिर आपका टेन रुपीज़ का जो ग्लू आता है वो भी यूज़ नहीं करना है। कोई भी अगर अदर कोई भी ग्लू आपको मिलता है तो वो आपको यूज़ नहीं करना है leafing में, आपको सिर्फ यही यूज़ करना है। और अगर आप Mont Marte का करें तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ये ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है, तो आप इनका ही यूज़ करें। अब मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से आपको यूज़ करना है। तो जैसे आपको जहाँ पे gold leaf का यूज़ करना है वहाँ पे आप देखिए मैंने इस तरीके से ड्रॉ कर लिया है।
उसी तरीके से आपको ड्रॉ करना है। अब एक आपको ले लेना है ब्रश, उसी तरीके से ब्रश से हमें ये ग्लू लेना है और इसी के ऊपर से अप्लाई करना है। और एक चीज़ और आपको बता देता हूँ कि साथ ही साथ हमें दो ब्रशेस की ज़रूरत पड़ती है। ये देखिए कुछ इस तरीके के ब्रशेस होते हैं, ये आ जाते हैं Makeup Brushes को। आप कोई भी ब्रशेस ले सकते हैं, लेकिन अगर इस टाइप के ब्रशेस होंगे तो आपको ज़्यादा हेल्प होगी। इस छोटे वाले ब्रश से तो हम पहले अप्लाई करेंगे और इस बड़े ब्रशेस से हम उसको लीफ को रिमूव करेंगे, तो इसलिए इन दोनों ब्रशेस की ज़रूरत पड़ती है। और ये काफ़ी सॉफ्ट होते हैं, तो ये आपको काफ़ी मतलब हेल्पफुल रहते हैं आपके gold leaf के लिए। तो ये चीज़ आपके पास अवेलेबल होनी चाहिए। तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। इसका जो ग्लू होता है काफ़ी स्टिकी होता है, तो थोड़ा सा अगर आप ध्यान दें कि आपके हाथ में ना लगे, नहीं तो चिपचिप ज़्यादा हो जाता है। और ब्रश को जब आपका वर्क कंप्लीट हो जाए तो तभी आपको ब्रश वॉश कर लेना है। अब मैं पहले इसको अप्लाई कर लेता हूँ। जैसे कलर अप्लाई करते हैं उसी तरीके से आपको इसको अप्लाई करना है। बस आपको ये चीज़ ध्यान देनी होगी कि जहाँ पे आपको gold leaf को अप्लाई करना है, जहाँ ग्लू लगाना है, सिर्फ उतने ही एरिया में ग्लू लगे, नहीं तो अगर आपका ग्लू इधर से उधर जाएगा, अगर प्रॉपर वे में नहीं लगेगा तो वहाँ पे भी आपकी gold leaf पेस्ट हो सकती है। इसलिए बिल्कुल आप उसी हिसाब से यूज़ करें ग्लू को। तो देखिए जैसे हमने इसमें ग्लू का वर्क कंप्लीट कर लिया है, अब आपको तुरंत ये ब्रश को वॉश कर लेना है। वाटर से आप इसको वॉश कर सकते हैं नॉर्मली। और इसको मैं क्लोज़ कर देता हूँ।
अब जैसे देखिए ये हमने ग्लू वर्क तो कर लिया है, अब इसे हमें 15 मिनट्स तक इसको ड्राई होने के लिए रोक देना है। ये प्रॉपर ड्राई नहीं होता है, 15 मिनट्स तक आपको फिर भी आपको वेट करना है, उसके बाद ही हम gold leaf को अप्लाई करेंगे। तो अब 15 मिनट्स बाद अब हम इसमें gold leaf को अप्लाई करेंगे। तो देखिए बहुत ही केयरफुली आपको लीफ को निकालना है और दोनों तरफ से देखिए दोनों कॉर्नर आपको पकड़ने होंगे, बहुत ही आराम से आप उसको यूज़ करना है आपको। अब हम इस ब्रश से इस तरीके से देखिए पूरे वर्क में प्रेस कर देंगे। जैसे कुछ एरिया आपका रह जाता है तो इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ के लिए भी मैं एक और लीफ ले लेता हूँ। अब जैसे मैंने फ़ैन ऑन कर रखा है तो थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है। अगर आप यूज़ करते हैं तो फ़ैन ओपन ना ही हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और इसको अच्छे से प्रेस कर लीजिए। तो अब हमें यूज़ करना है ये बड़ा वाला ब्रश जिससे हम लीफ को रिमूव करेंगे। तो कुछ इस तरीके से आपको यूज़ करना है। इस तरीके से आप इसको यूज़ करते रहिए जब तक ये जितना भी बाहर का जो लीफ है वो रिमूव नहीं हो जाता। कुछ इस तरीके से आपको यूज़ करना है। और जो ग्लू के अंदर जो पेस्ट है वो पेस्ट रहेगा, जितना एक्स्ट्रा है वो सब निकल जाएगा।
तो देखिए कुछ इस तरीके से आप gold leaf का यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैंने सिंपली अभी एम का जो मैंने बनाया लेटर, इसी तरीके से आप कोई भी डिज़ाइन बनाएं, कहीं पे भी बनाएं, चाहे पेपर पे, चाहे वुड पे या कैनवास पे, तो कुछ इस तरीके से आपको यूज़ करना है। आई होप आप सीख गए होंगे कि आपको किस तरीके से gold leaf का यूज़ करना है और किस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो बस आपको gold leaf चाहिए, एक Mont Marte ग्लू चाहिए और आपको दो ब्रशेस चाहिए कुछ इस तरीके के। तो बस आप कुछ इस तरीके से gold leaf का यूज़ कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए ताकि इस तरीके की वीडियोस आपको मिलती रहें। Thank you for watching.